Hello friends, myself Krushna louhan और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके मैथ्स के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो इन क्वेश्चंस को मैं बाइलिंगुअल आपके यहाँ जो प्रेजेंट करने जा रही हूँ, तो आप देख लीजिए, इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों तरह से मैं इसको आपको डिफाइन कर रही हूँ। साथ में बताऊँगी क्वेश्चंस को लिखने का तरीका कैसे लिखते हैं अकॉर्डिंग टू मार्क्स। फिलहाल मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, यहाँ पे 16-16 मार्क्स के जो आपके क्वेश्चन रहेंगे और साथ में यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो 2 नंबर में यानी 8-8 नंबर के हैं, 2 पार्ट्स हैं उसके, और कुछ ऐसे हैं जो 4 पार्ट्स हैं जो कि आपके पड़ेंगे 4-4 मार्क्स के अकॉर्डिंग। सबसे पहले यहाँ हम डिस्कस कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को कि क्या है। What do you mean by continuous and comprehensive evaluation? English में ये क्वेश्चन आपको करना है, तो ये आपका क्वेश्चन पड़ सकता है 16 मार्क्स का। इसके और में भी आ सकता है कि इसके दोनों पार्ट साथ में पूछ लिए जाएं, फॉर्मेटिव और समेटिव। ठीक है, ये 16 मार्क्स का आपका क्वेश्चन बनेगा। सतत और व्यापक मूल्यांकन से आपका क्या अभिप्राय है, इसके आप दोनों पार्ट साथ में भी लिख सकते हैं अगर पूछा जाता है तो 16 नंबर के अकॉर्डिंग। दूसरा क्वेश्चन है, discuss the meaning and need of evaluation, differentiate between summative and formative evaluation. इसमें आपको जो है डिस्कस करना है इसका अर्थ और आवश्यकता, किसका, मूल्यांकन का। Discuss the meaning and need of evaluation, मूल्यांकन की आवश्यकता और अर्थ बताइए, और अंतर दिखाना है आपको यहाँ पे योगात्मक और रचनात्मक मूल्यांकन में। ये क्वेश्चन आपका दो तरीके से है, यानी कि यहाँ पे 8-8 नंबर के हिसाब से आपको इसको अटेम्प्ट करना पड़ेगा। Describe in detail the projective and non projective teaching aids. यहाँ पे आपको प्रोजेक्टिव और नॉन प्रोजेक्टिव शिक्षण सामग्री, सहायक सामग्री का विस्तार से वर्णन करना है, दोनों का अलग अलग, यानी 8-8 नंबर के हिसाब से आप इनको डिफाइन कर रही है। तो यहाँ पे देखिए आपको मेन बात देखने को क्या है यहाँ पे कि आप 8-8 मार्क्स के अकॉर्डिंग इसको अटेम्प्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको पहले जो इसमें प्रोजेक्टिव जो सहायक सामग्री है उसको आप 8 मार्क्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे अटेम्प्ट करेंगे तो एटलीस्ट आपको 2 पेज में उसको अटेम्प्ट करना पड़ेगा। जो 2 पेज बिल्कुल खड़े होते हैं उसमें आपको करना पड़ेगा, यानी 4 पेज हो जाएंगे। फिर यहाँ पे आपको 1 या 1.5 पेज में हो सकता है 2 में भी नॉन प्रोजेक्टिव मेथड को आपको करना है, यानी पूरा ही क्वेश्चन यहाँ आपके एटलीस्ट 6 पेजेस में जाना चाहिए। Write short note on the followings: audio visual aids, इसके इंपॉर्टेंस बताने पड़ सकते हैं। ICT in teaching of mathematics, यहाँ भी आपको इसके साथ साथ आपको इंपॉर्टेंस बताना यहाँ पड़ सकता है। तो ये क्वेश्चन आपका 8-8 मार्क्स के अकॉर्डिंग रहेगा। फिर हिंदी मीडियम के लिए देख लीजिए यहाँ पे लघु नोट यानी कि लघु टिप्पणी लिखिए या लघु यहाँ पे आपको व्याख्या करनी है। श्रव्य दृश्य सामग्री क्या होती है डिफाइन कीजिए। आईसीटी का महत्व मैथ्स में आपको यहाँ पे बताना है, importance of ICT in mathematics. Fifth question देखिए, what is the mathematics club and discuss the various recreational activities organized by the mathematics club. Hindi medium के लिए यहाँ पे देखिए गणितीय क्लब क्या है, इसके द्वारा आयोजित विभिन्न मनोरंजक गतिविधियों का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन आपका यहाँ पे 4 मार्क्स के अकॉर्डिंग और जो लास्ट का बचा हुआ आपको यहाँ पे अकॉर्डिंग टू 12 मार्क्स के करना पड़ेगा। 16 नंबर का आपका क्वेश्चन ये रहेगा। नेक्स्ट हम देखते हैं what are the micro teaching skill. यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण कौशल क्या होता है, ये 4 नंबर का अगर मान लीजिए हो गया है। Explain the skill of micro teaching with the help of a micro learning plan. सूक्ष्म शिक्षण योजना के तहत सूक्ष्म शिक्षण कौशल की व्याख्या भी करनी है, ये आपको 12 मार्क्स के अकॉर्डिंग करना पड़ेगा। 16 नंबर का क्वेश्चन ये अटैम्प्ट कर लीजिएगा। ब्रीफली एक्सप्लेन, शॉर्ट में आपको यहाँ पे व्याख्या करनी है इंडक्टिव डिडक्टिव मेथड की, यानी हिंदी में अगर कहें तो आगमन और निगमन विधि जो होती है उसको आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा ब्रीफली। फिर एनालिसिस क्या होता है, इसकी आप टिप्पणी लिखिए इसके ऊपर भी आप, यानी कि विश्लेषण अकॉर्डिंग टू मैथ्स। ह्यूरिस्टिक विधि मेथड क्या होता है वो भी आपको डिफाइन करना पड़ेगा। इसमें देखिए आगे क्या है, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड यानी समस्या समाधान विधि का भी आपको यहाँ पे वर्णन करना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन आपका 4-4 मार्क्स के अकॉर्डिंग रहेगा। इस क्वेश्चन को आप या तो ये अटैम्प्ट कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे फोर्थ पे है जो ये 8-8 मार्क्स के अकॉर्डिंग ये अटैम्प्ट कर सकते हैं। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे define curriculum, explain the principles of designing it, यानी आपको यहाँ पे पाठ्यक्रम क्या होता है उसको आपको डिफाइन करना है। या 4 नंबर के अकॉर्डिंग ये रहेगा। इसके निर्माण संबंधी सिद्धांत क्या होते हैं वो भी आपको यहाँ पे डिस्कस करने पड़ेंगे अकॉर्डिंग टू 12, यानी 12 नंबर का ये आपको दूसरा पार्ट इसका लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, write pedagogical analysis on the following. शैक्षिक विश्लेषण करना है आपको किसका, trigonometry, ration and proportion, equation, volume. 4-4 number के आपके ये जो है क्वेश्चंस रहेंगे, आप सिर्फ इनको एनालिसिस करके लिखिएगा। हिंदी में अगर बात करें तो त्रिकोणमिति एंड रेशन एंड अनुपात, हिंदी में क्या कहते हैं समीकरण, फिर नेक्स्ट इसका इक्वेशन एंड आयतन, इनको 4-4 मार्क्स के अकॉर्डिंग आप कीजिए। 16 नंबर का ये भी आपका क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट देखिए, What do you mean by taxonomy of objectives? यहाँ पे टैक्सोनॉमी के उद्देश्यों के बारे में आपको डिटेल देनी है। ये आपका 16 मार्क्स का, यानी कि टैक्सोनॉमी किसके द्वारा लिखी गई थी थोड़ी सी उसकी हम यहाँ पे समरी दे देंगे। इसके साथ साथ फिर हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे इसके उद्देश्य क्या होते हैं। Last but not the least, discuss the history of mathematics. यहाँ पे आपको गणित के शिक्षण पर बल देते हुए स्पेशल इंफेसिस यानी कि विशेष बल देते हुए टीचिंग ऑफ मैथमेटिक्स, गणित शिक्षण पर विशेष बल देते हुए गणित के इतिहास पर आपको यहाँ पे डिस्कस करना है, व्याख्या करनी है। तो ये क्वेश्चन आपके बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये ऑलमोस्ट इनमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में देखे जाएंगे। आप यहाँ हैं और मैं भी यही हूँ। आप इनको बिल्कुल अच्छे से लर्न कर लीजिए और आप बेस्ट दीजिए अपना और अच्छे मार्क्स गेन कीजिएगा।